नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक न्यूज आई है जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन के आ सकता है। और हुआ यह है कि अंडमान और निकोबार आइलैंड को अभी रिसेंटली इंडिया का फर्स्ट swachh sujal pradesh डिक्लेयर किया गया है। तो इस वीडियो में मैं आपको इसके बारे में पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन दूंगा, साथ में मैं आपको अंडमान और निकोबार के ज्योग्राफी के बारे में बताऊंगा, वो क्वेश्चंस जो रिपीटेडली एग्जामिनेशन के अंदर बार-बार आए हैं और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ भी हम लोग इस टॉपिक को समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए इस तरह का आर्टिकल आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि Andaman and Nicobar Andaman and Nicobar island को डिक्लेयर कर दिया गया है कि अब ये इंडिया का फर्स्ट, भारत का फर्स्ट swachh sujal pradesh हो गया है। वाटर डाइजेस्ट का भी एक आर्टिकल छापते हैं ये लोग, यहां पर भी सेम चीज आप पढ़ सकते हैं, Andaman and Nicobar island becomes India first Swachh Sujal Pradesh. ठीक है, इस तरह का देखिए ये आर्टिकल आया था, यहां पर ये आपको सर्टिफिकेट दिख रहा है जो सर्टिफिकेट ग्रांट किया गया है एज इंडियाज फर्स्ट swachh sujal pradesh. ठीक है, ये आप यहां पर देख सकते हैं। अब इस वीडियो की शुरुआत मैं आपको इस क्वेश्चन के साथ करना चाहूंगा। एक स्टैटिक क्वेश्चन है जो कई बार एग्जाम में पूछा गया है। सवाल यह है, which of the following channel, इनमें से कौन सा चैनल है जो सेपरेट करता है अंडमान आइलैंड को और निकोबार आइलैंड से। तो बेसिकली चैनल का मतलब क्या हो गया, वो डिग्री वाली बात हो गई, ठीक है ना, डिग्री। तो कौन सा है, 10 degree channel, 9 degree channel, 8 degree channel या 11 डिग्री चैनल्स। आपको इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स से बताना है, मैं आपको इसका करेक्ट आंसर वीडियो के लास्ट में दूंगा। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं, समझते हैं पहले यहां पर हुआ क्या है। हुआ यह है कि जो यूनियन मिनिस्टर हैं जल शक्ति के गजेंद्र सिंह शेखावत जी, उन्होंने अंडमान और निकोबार को, जैसे मैंने आप जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको इंडिया का फर्स्ट swachh sujal pradesh डिक्लेयर कर दिया गया है। ठीक है, अब ये जब चीज हो रही थी तो उन्होंने इस फंक्शन पे ये बोला, उन्होंने सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया किसको, जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं एडमिरल डी के जोशी, इनको यहां पर ये पर्टिकुलर सर्टिफिकेट दिया गया। इसके अलावा और क्या चीज हुआ, पुडुचेरी को हर घर जल सर्टिफिकेट यूटी में, यूटी कैटेगरी में दिया गया। ठीक है ना, तो Puducherry has been declared what as, उसने अपने आप को डिक्लेयर किया है एज हर घर जल सर्टिफाइड यूटी। तो I hope आप समझ पा रहे होंगे ये दो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हैं जो यहां पर हुए हैं और आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अब जितने भी गांव हैं अंडमान और निकोबार के, सब जगह आपको मिलने वाला है जल यानी पानी। और पानी, किसी ने सही कहा है कि अगर इस दुनिया में अब कभी वर्ल्ड वॉर होगी तो वो पानी की वजह से भी हो सकती है, क्योंकि पानी की किल्लत बहुत हो रही है। हमेशा वर्ल्ड वॉर आपने दोनों देखी है, रिसोर्सेज की वजह से हुई, तो ये वाटर भी एक बहुत ही बेशकीमती रिसोर्स है और फ्रेश वाटर की कमी बहुत हो रही है। ठीक है, इस चीज को देखते हुए घर घर तक जल पहुंचना कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है ये आप समझ सकते हैं। So now all villages of Andaman and Nicobar islands have been certified as the Har Ghar Jal and verified as open defecation free. अब ये ओपन डिफिकेशन फ्री जिसको हम लोग ओडीएफ कहते हैं, ये ओडीएफ क्या होता है, ओडीएफ प्लस क्या होता है, ओडीएफ प्लस प्लस क्या होता है, ये सारे कॉन्सेप्ट्स मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं। ठीक है, तो मिस्टर शेखावत ने कॉन्ग्रेचुलेट भी किया सारे आइलैंडर्स को और ये कहा कि भाई उनकी पार्टिसिपेशन की वजह से, कम्युनिटी ने जो इतना सपोर्ट किया उसकी वजह से हम लोग ये मुकाम हासिल कर पाए हैं, ठीक है। अब व्हेन दिस ये पर्टिकुलर जो चीज हुई है, ये जो आप देख रहे हैं आज ओडीएफ दिया जा रहा है, वाटर की कंजर्वेशन की बात हो रही है, ठीक है, तो इसके लिए एक मेजर मिशन चलाया गया था, जल जीवन मिशन, जो 15 अगस्त 2019 में यहां पर क्या किया गया था, लॉन्च किया गया था, ठीक है। उस वक्त अगर बताऊं, उस वक्त 2019 की बात करें तो उस वक्त 46% ऑफ दी जो हाउस होल्ड है, रूरल हाउस होल्ड यानी ग्रामीण इलाकों की बात करेंगे, और 81% अगर हम ग्रामीण इलाकों की बात करेंगे अंडमान में और पुडुचेरी में, मतलब 46% तो आपको अंडमान में मिलेंगे, अंडमान निकोबार, 81% पुडुचेरी में। तब इनके पास क्या था, इनके पास इतने प्रतिशत रूरल हाउस होल्ड्स के पास पोर्टेबल वाटर था, ठीक है ना, पोर्टेबल वाटर था, यानी सबके पास नहीं था। लेकिन अब क्या हुआ है, नाउ यू नो कि जितने भी गांव हैं, कुछ बासठ हजार गांव है रूरल हाउस होल्ड्स, ठीक है, यानी कि ग्रामीण जो घर है सबके पास इस वक्त अंडमान और निकोबार में टैप वाटर कनेक्शन आ चुका है, ठीक है ना। और इतने जो गांव हैं रूरल हाउस होल्ड्स हैं किसके, पुडुचेरी के, यहां पर क्या हो गया है, have access to portable water through tap connections. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ध्यान रखिएगा। टैप कनेक्शंस आपको हर गांव गांव में पहुंच गया। नॉट ओनली दिस, ये भी बताया गया कि स्कूल हो, चाहे आंगनवाड़ी हो, चाहे अस्पताल हो, चाहे आपका कोई भी ऐसा पब्लिक इंस्टीट्यूशन हो, उन सब जगह गवर्नमेंट ऑफिसेज हो गए, ग्राम पंचायत, सब जगह आपको कम्युनिटी सेंटर्स, आपको हर जगह टैप वाटर कनेक्शन यहां पर अब मिलने वाला है। पोर्टेबल वाटर का एक्सेस हो गया है थ्रू टैप कनेक्शंस। तो this is a very very big achievement, right. अब ये ओडीएफ क्या होता है, देखिए ओडीएफ मतलब ओपन डिफिकेशन फ्री, जिसको हम बोलते हैं खुले में शौच, ठीक है। तो जब ये ओडीएफ का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ था, ये ओरिजिनली ओडीएफ का जो कॉन्सेप्ट है ये मार्च 2016 में शुरू हुआ, इसको इशू किया गया था। और इसका मतलब क्या है कि हम एक ऐसे शहर, ऐसे वार्ड को हम ओडीएफ डिक्लेयर करेंगे, उसको हम नोटिफाई करेंगे ओडीएफ, अगर किसी एक एनी पॉइंट ऑफ टाइम पे कोई भी सिंगल व्यक्ति, not a single person is found defecating in the open, अगर कोई भी एक भी व्यक्ति खुले में शौच करता हुआ नहीं पाया गया at any point of time, तो हम उसको ओडीएफ डिक्लेयर कर देंगे, ठीक है। अब इसके बाद ये ओडीएफ प्लस और ओडीएफ प्लस प्लस का कॉन्सेप्ट इसके बाद आया, और ये कहा गया कि अगर वही सिटी या वही वार्ड अगर वो उसको सस्टेनेबली मेंटेन कर पा रहा है उस पार्ट को, यानी आपको आज दिखा कोई भी व्यक्ति ओडीएफ यानी ओपन डिफिकेशन फ्री यानी इस खुले में शौच करता हुआ नहीं पाया गया, ये मेंटेन कर पा रहा है, इस चीज को सस्टेन कर पा रहा है, तो उसको ओडीएफ प्लस या ओडीएफ प्लस प्लस का टैग देंगे। अकॉर्डिंगली मैं आपको इन दोनों में डिफरेंस भी अभी बताने वाला हूं। So ODF plus and ODF plus plus were launched in August 2018, 16 के बाद इसको 18 में इशू किया गया to further scale up and sustain the work. जो अभी तक आपने काम किया है, खुले में शौच करने से रोका है, उसको आप सस्टेन कर पा रहे हैं, तो ये टैग दिया जाता है। तो what is ODF plus? ODF plus में कहा जाता है कोई भी एक सिंगल डे ऐसा ना गया हो, at any point of time not a single person is found defecating और urinating in in open and all the community and public toilets are functional as well as maintained. अब खाली ओपन डिफिकेशन फ्री नहीं है, मतलब खाली खुले में शौच करना रोकना नहीं है। अब ये भी है कि भाई उस पर्टिकुलर सिटी या वार्ड में कोई सारा कम्युनिटी, जितना all community and all public toilets, ये सब फंक्शनल हो, तो अब टॉयलेट्स की बात आ गई कि भाई आपने अगर रोक तो लिया ओपन डिफिकेशन फ्री करने से, लेकिन उसकी जगह शौच होगा कहां पर? तो सारे पब्लिक टॉयलेट्स एंड कम्युनिटी जो हैं वो फंक्शनल होने चाहिए, तब आपको ओडीएफ प्लस मिल जाएगा at any point of time. अब ओडीएफ प्लस प्लस कब मिलेगा? ये कब होता है? जब faecal sludge septage and sewage is safely managed and treated. अब जो भी शौच में जो भी वेस्ट निकल के आता है उस वेस्ट को आप अच्छे तरीके से मैनेज करके उसको निकाल दें, उसको डिस्पोज कर दें, ठीक है, उसको तब अगर ये कोई कर पा रहा है at any point of time, आप उस वेस्ट को अच्छे से डंप कर दें, जो अनट्रीटेड फीकल है यानी वेस्ट है ह्यूमन का, वो अच्छे तरीके से आप उसको डंप कर दें, तो ओडीएफ प्लस प्लस का टैग यहां पर दिया जा सकता है, ठीक है। तो I hope आप समझ पा रहे होंगे कि प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम भी हम मेंटेन कर पा रहे हैं जिस शहर के अंदर, तो उसको ओडीएफ प्लस प्लस का यहां पर टैग दिया जाएगा। उम्मीद है आपको ये सारे पॉइंट समझ में आ गए। अब मैं आपको अंडमान और निकोबार के बारे में कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन बताऊंगा। देखिए आप ये देख सकते हैं, ये अंडमान और निकोबार का मैप दिख रहा है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कभी कभी आपके एग्जाम के अंदर बेटा हायरार्की में लगाने को आता है कि इन अंडमान और निकोबार आइलैंड्स को हायरार्की में लगाइए, तो क्या होता है कुछ ऐसे नाम भी हैं कभी कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ लाई करते हैं। देखिए स्टार्ट करेंगे सबसे ऊपर नॉर्थ अंडमान की बात करेंगे, पहले सबसे ऊपर नॉर्थ अंडमान आएगा, उसके बाद देखिए मिडिल अंडमान आएगा, लगता है सुनने में कि हाँ मिडिल में ही होगा। फिर आता है लोअर अंडमान, ये देखिए, और फिर आता है क्या लिटिल अंडमान। तो कभी आपको इस तरह से अरेंज करने को आ जाएगा तो कभी कंफ्यूज मत होइएगा। जनरली क्या होता है, स्टूडेंट्स नॉर्थ अंडमान और मिडिल अंडमान तो लगा लेते हैं, बट वो लोअर अंडमान और लिटिल अंडमान में कंफ्यूज होते हैं कि पहले कौन सा आएगा। कभी कभी क्वेश्चन आता है कि arrange them in from from the north to south direction, तो ठीक है, तो कभी कभी कंफ्यूजन इसमें हो जाता है। दूसरी बात, एक क्वेश्चन ऐसा पूछा जाता है कि सैडल पीक किस अंडमान पे लाई करता है, तो करेक्ट आंसर यहां पर नॉर्थ अंडमान हो जाएगा, ये भी याद रखिएगा, ठीक है ना। फिर आपसे पूछता है सेंटिनल आइलैंड, सेंटिनल आइलैंड कहां मिलता है, ठीक है, ये आपको देखिए लोअर अंडमान में मिल रहा है, मतलब लोअर अंडमान के पास मिल रहा है। पोर्ट ब्लेयर जो राजधानी है वो किस अंडमान में है, that is in your lower Andaman. तो उस तरह के क्वेश्चंस बेटा आए हुए हैं, ये बुलेट पॉइंट्स में आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। लिटिल अंडमान इसके नीचे है। इसके बाद अंडमान के बाद आता है निकोबार। अंडमान और निकोबार को एक चैनल डिवाइड करता है और वो चैनल कौन सा होता है ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। यही आपका अभी क्वेश्चन था, हम इसको आगे भी देखेंगे, ठीक है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इस इस चीज को आपको मुझे बताना है, ठीक है, ऑलरेडी मैंने लिख दिया है वैसे तो। टेन डिग्री चैनल जो है वो सेपरेट करता है अंडमान और निकोबार को। अब निकोबार पे आइए, कभी कभी इसको भी अरेंज करने को आता है। तो सबसे टॉप नॉर्दर्न मोस्ट निकोबार कौन सा है, वो है कार निकोबार। कौन सा है? कार निकोबार। उसके बाद आप आए, नीचे जाएंगे, then you will find little Nicobar, ये देखिए, और लिटिल निकोबार के नीचे आपको ग्रेट निकोबार मिलेगा। कभी कभी इनको भी अरेंज करने में आता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ग्रेट निकोबार ऊपर होगा, कार निकोबार ऊपर होगा कि लिटिल निकोबार। तो ध्यान रखिएगा, पहले कार निकोबार आएगा, देन आपका लिटिल निकोबार आएगा एंड then ग्रेट निकोबार आएगा, ठीक है।
ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको देख रहे हैं, लिखा हुआ है कच्छाल। अभी मैं आपको इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट फिगर पॉइंट बताऊंगा। सो आई होप आपको ये अरेंजमेंट समझ में आ गया होगा कि अंडमान और निकोबार के आइलैंड्स किस तरह से अरेंज हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट पॉइंट कहां पर लाई करता है, कर रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट चीजें यहां देखते हैं। अब देखिए इसकी अंडमान और निकोबार की ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है। देखिए Hindi and English they are the official language of Andaman and Nicobar, but importantly Bengali is the most dominating language. Hindi and English उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज है, लेकिन बंगाली सबसे ज्यादा बोली जाती है। एक पॉइंट ये याद रखिएगा। एक क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में आता है, कितने आइलैंड्स हैं अंडमान में। मैंने देखा आपको कई जगह आप गूगल करोगे तो आपको कई जगह डिफरेंट डिफरेंट फिगर्स मिलेंगे, लेकिन मैंने अंडमान और निकोबार की ऑफिशियल वेबसाइट से निकाला है, वहां पर लिखा है 836 आइलैंड्स टोटल हैं। कई जगह आपको 500 लिखे ही मिलेंगे, कई जगह आपको 600, 700 ऐसे ही मिल सकते हैं। बट अगर आप अंडमान और निकोबार की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो 836 वहां लिखा है, जिसमें से ये कहा गया है कि ओनली 38 आइलैंड्स ही ऐसे हैं जो इनहेबिटेड हैं, परमानेंटली वहां पर लोग रह पा रहे हैं। परमानेंटली इनहेबिटेड कितने हैं? 38 आइलैंड्स आप देख सकते हैं, 38 आइलैंड्स हैं। ठीक है, अब जब ट्रेड होता है तब कौन सी लैंग्वेज फॉलो होती है? अंडमान कोरियाल हिंदी को फॉलो किया जाता है। ट्रेड ट्रेड लैंग्वेज है ये अंडमान अंडमान की। ठीक है, आगे देखिए, अब जैसा कि मैंने बताया ये अंडमान और निकोबार वर्ड कहां से आया? ये मलय लैंग्वेज से आया। ठीक है, एक बेसिक चीज है इसकी, इसको मलय लैंग्वेज से यहां पर लिया गया है। ठीक है, ये पॉइंट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि बंगाली इसकी मोस्ट मोस्ट डोमिनेटिंग लैंग्वेज है वहां की, although English and Hindi are the official languages. ठीक है, अब कच्छाल की बात करें जो मैं अभी आपको पॉइंट मार्क करा रहा था, अभी इस पर्टिकुलर आइलैंड के बारे में ज्यादा जानकारी नहीं थी, लेकिन अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले जो रॉयल ग्रीनविच लैबोरेटरी है उसने ये डिक्लेयर किया था कि इस बार का जो मिलेनियम का सबसे पहला सूरज है वो इसी के ऊपर फॉल करेगा। सबसे पहली रेज कच्छाल में यहां पर फॉल करेंगी। Katchal, a tiny island near Nicobar, was virtually unknown till the Greenwich Royal Greenwich Laboratory declared that it would be the first inhabited place on earth to catch the rays of the first sunrise of the millennium. तो कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे पॉइंट्स हैं जो अभी नहीं आए हैं लेकिन कभी भी एग्जाम में आ सकते हैं। अब देखिए ये एक मैंने आपको सेंटिनल आइलैंड दिखाया था, नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड, ये वो आइलैंड है जहां पर आपको मोस्ट पॉपुलेटेड, मतलब आपको most iso sorry not populated, isolated paleolithic tribes यहां पर आपको मिलेंगी of the world, very very important. ठीक है, उसके बाद आप ये जो यहां पर देख रहे हैं ये डुगोंग है, ये सी काउ बोलते हैं इसको, ये डुगोंग है, द जेंटल सी काउ, ये स्टेट एनिमल है Andhra Pradesh sorry Andaman and Nicobar island का। क्लियर है। उसके बाद देखिए एक फैक्ट इंपॉर्टेंट ये है कि कमर्शियल फिशिंग जो है वो अंडमान और निकोबार में अलाउड नहीं है। उसके अलावा आप अगर बीस रुपए का नोट देखेंगे तो इस बीस रुपए के नोट में आपको जो यहां पर ऐसे ये दिखता है, ये सीनरी दिखती है, ये इस अंडमान एंड निकोबार की यहां पर ली गई सीनरी है। The twenty rupee note depicts a scene from Andaman and Nicobar islands. I think ये एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है, कभी एग्जाम में तो नहीं आएगा बट इंटरेस्टिंग फैक्ट है। अपार्ट फ्रॉम दैट काला पानी जेल कई बार हमने सुना होगा, ये ब्रिटिश के जमाने से था, वहां बनाया गया था सेलुलर जेल, ताकि प्रिजनर्स को एकदम आइसोलेट कर दे मेनलैंड से। ठीक है, तो काला पानी या सेलुलर जेल आपको ब्रिटिश के समय रिवोल्ट ऑफ 1857 वहां बनाया गया था। इसके अलावा देखिए बाराटांग इन अंडमान, ये इकलौता प्लेस है जहां पर आपको मड वोल्केनोज मिलेंगे। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार आ चुका है और बाराटांग के ऊपर भी सवाल पूछे जाते हैं। ये आपको दिख रहा है, ये मड वोल्केनो है। उसके अलावा देखिए जलहंस, ये इंडिया का पहला कमर्शियल सी प्लेन था, ठीक है, मैं इसकी फोटो अटैच नहीं करा हूं, आप लेकिन देख लीजिएगा, ये फर्स्ट कमर्शियल सी प्लेन है जिसको अंडमान से यहां पर लॉन्च किया गया था, अंडमान आइलैंड से। उसके अलावा देखिए यहां पर इंडिया का फर्स्ट, पहला and the only joint tri service defence command आपको यहां मिलता है, यानी तीनों सर्विसेज यानी आर्मी, एयरफोर्स, नेवी, तीनों के यहां पर कमांड आपको इस पर्टिकुलर जगह अंडमान एंड निकोबार पे मिलेंगे, ठीक है। Andaman and Nicobar island are separated by 10 degree channel, मैंने आपको ये अभी डायग्राम बना के दिखाया। Barren Island is the only island, मतलब यह ओनली इकलौता एक्टिव वोल्केनो है in India and in fact in South Asia also, ठीक है, अंडमान सी में लाई करता है। और 11 डिग्री चैनल के लिए ध्यान रखिएगा, मैंने आपको यहां पर जानबूझ के लिख दिया है क्योंकि गलतियां स्टूडेंट जनरली 10 डिग्री और 11 डिग्री में कर देते हैं। 11 डिग्री चैनल जो है वो सेपरेट करता है किसको, लक्षद्वीप को सेपरेट करता है मिनिकॉय आइलैंड से, ठीक है, जो अरेबियन सी में है लक्षद्वीप और मिनिकॉय आइलैंड उसके नीचे मिलते हैं, उनको सेपरेट करता है। तो आई होप आपको ये पॉइंट यहां पर समझ में आ गया। अब करेक्ट आंसर इसका आपको क्लियर हो गया होगा, 10 degree channel is the correct answer. So this is it for today. मिलते हैं बेटा अपने अगले वीडियो में। जल्दी मुझे जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। इस तरह के और वीडियोस मैं आपके लाता रहूंगा। मिलते हैं, जय हिंद, जय हिंद एवरीवन।